To my YouTube channel Medical and Nurses Hub. मेरा नाम है कीर्ति। सो गाइस, जो भी लोग एमपी में सीएचओ की वैकेंसी का वेट कर रहे थे उनका इंतज़ार है जो अब खत्म हो चुका है, क्योंकि बहुत ही बम्पर वैकेंसी निकाली है एमपी एनएचएम ने सीएचओ के पोस्ट के लिए। सो I hope आप लोग वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहेंगे, क्योंकि आपको form fill up कैसे करना है इस बार एनएचएम ने है जो डायरेक्ट अपनी वेबसाइट से form fill up नहीं करवाए हैं, इसलिए तो आप लोग वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें कि आपको नोटिफिकेशन कहाँ से पढ़ना है ऑफिशियल। यदि आपको वीडियो पे भरोसा ना हो तो आप लोग ऑनलाइन कैसे नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं, कैसे इंस्ट्रक्शन फॉलो कर सकते हैं, कैसे आपको form fill up करना है, लास्ट डेट क्या है, सभी चीज़ों के लिए आप लोग वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ आपके जो भी एमपी में रहने वाले दोस्त हैं वो अपने फ्रेंड्स को ज़रूर बताएँ कि एमपी में भाई वैकेंसी आ गई है सीएचओ की। तो गाइज़, आपको गूगल में जाके एमपी एनएचएम की जो official website है आप डायरेक्ट टाइप कीजिए एमपी एनएचएम, तो इस तरीके से टॉप पर ही एनएचएम होम पेज ओपन हो जाएगा। तो आप जैसे ही यहाँ पर जाते हैं तो ये आपके लिए जो नोटिफिकेशन आपको यहाँ से जाके नहीं पढ़ना है, आपको बैक होना है यहाँ पे डायरेक्ट जाके। तो यहाँ पे या तो आप इस तरीके से नोटिफिकेशन जाके चेक कर सकते हैं या फिर एनएचएम एमपी की official website आपको ज़्यादा इजी रहेगी। तो आप एनएचएम एमपी की official website पर जाइए, कॉर्नर पे देखिए यहाँ पर वैकेंसी सेक्शन में जा आपको नोटिफिकेशन सेक्शन में जाके वैकेंसी पॉइंट को ओपन करना होगा। जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं तो ये देखिए यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट फॉर सीएचओ जो लास्ट डेट रखी गई है इसकी आठ दस दो हज़ार बीस, आठ अक्टूबर है जो लास्ट डेट है। रूल बुक मतलब कि आपको किस तरीके से form fill up करना है, क्या इनकी कंडीशंस रखी हैं, तो पहले हम एडवर्टाइजमेंट को चेक करते हैं। यहाँ पे मैंने यहाँ पे इसको जूम कर दिया है ताकि आपको दिखे। तो यहाँ पर ये देखिए गाइस, सोलह नौ दो हज़ार बीस को ही नोटिफिकेशन आया है official website पर। अपॉर्चुनिटी फॉर नर्सिंग प्रोफेशनल्स के लिए इन्होंने कहा है कि रिक्वायरमेंट है अड़तीस सौ कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की, थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड, तीन हज़ार आठ सौ कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की ज़रूरत है, जिनकी पोस्टिंग है जो कहाँ पर की जाएगी, सब हेल्थ सेंटर और जो भी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर है वहाँ पे आपकी पोस्टिंग की जाएगी छः महीने की ट्रेनिंग के बाद। और साथ ही साथ आपको जो ए एन एम है, मेल हेल्थ वर्कर है, आशा है, उन सभी को क्या करना है, आपको उनके लिए लीड करना होगा as a C H O. Primary member जो प्राइमरी हेल्थ टीम है उनके लिए फ्रंटलाइन वर्कर्स है उनको आपको लीड करना होगा सी एच ओ की पोस्ट पर रह के। तो यहाँ पर form fill up होना स्टार्ट हो गए हैं, आज से ही अठारह सितंबर से form fill up होना स्टार्ट हुए हैं।
3800 वैकेंसी हैं। जो आपका टाइम पीरियड रहेगा, that means जो ट्रेनिंग टाइम रहेगा, सिक्स मंथ की ट्रेनिंग दी जाती है आपको, वो होगी जनवरी से दिसंबर 2000, सॉरी यहाँ पर जनवरी टू दिसंबर 2021। यहाँ पर कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है तो जनवरी से दो दिसंबर 2021 तक ही टाइम पीरियड यहाँ पर इन्होंने दिया है। यहाँ पर इन्होंने साफ साफ कहा है एक्चुअल नंबर में vary as per the requirement to filled over the period from January to December 2021। तो 2021 के लिए अभी से फॉर्म फिलअप करवाए जा रहे हैं यहाँ पर। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हो, इन्होंने अभी एक साल का बस बताया है कि कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसीज हैं वो एक साल के लिए बस रखी गई हैं अभी, हो सकता बाद में बढ़ा दें, क्योंकि अभी तक जिन भी लोगों ने ज्वाइनिंग की थी उनके साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, उनको तीन साल का एक्चुअल में बॉन्ड था, बट यहाँ पर इन्होंने इतना ही टाइम पीरियड बताया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि आपको फॉर्म फिलअप कैसे करना है। तो यहाँ पर ये देखिए, आपको N R H M M P dot government dot in की वेबसाइट से भी जा, जाके आप फॉर्म है जो डिटेल में इंफॉर्मेशन देख सकते हैं, और S A M S dot com dot in पर भी जाके देख सकते हैं। जैसे आपने U P N H M के थ्रू जब फॉर्म भरे गए थे तब ये वेबसाइट यूज़ की गई थी, इस बार एम पी वालों ने भी यूज़ करी है। तो आपके फॉर्म सितंबर अठारह दो हज़ार बीस से स्टार्ट हो फिलअप होना स्टार्ट हो गए हैं। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हों वो लोग फॉर्म को ज़रूर फिलअप करें, बट इनकी कुछ कंडीशन है वो ज़रूर चेक कर लेना। लास्ट डेट रखी है आठ अक्टूबर 2020 रात के बारह बजे तक। यहाँ पर एसेंशियल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में इन्होंने कुछ नई चीज़ें ऐड की हैं, तो आप ये लोग ज़रूर पढ़ लेना। तो इन्होंने कहा है BSc nursing with integrated curriculum of certificate in community health C C H. BSc के साथ साथ आपके पास सीसीएच का सर्टिफिकेट होना चाहिए, या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग की है जिन्होंने, तो उनके पास भी integrated curriculum of certificate in community health. तो पोस्ट बेसिक नर्सिंग और बीएससी नर्सिंग वालों के पास सीसीएच सर्टिफिकेट होना चाहिए। और साथ ही साथ इसमें अच्छी बात यह है कि जो बीएससी नर्सिंग के Final Year Student हैं या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के Final Year Student हैं, और उनके सिलेबस में सीसीएच सर्टिफिकेट का जो कोर्स है साथ में रहा हो एज एन एक्स्ट्रा क्यूरिकुलम, तो वो लोग भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो ये अच्छी बात है कि फाइनल ईयर के स्टूडेंट जिन्हों जिनके भी एग्ज़ाम नहीं भी हुए हैं वो लोग भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो वो लोग भी ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि फाइनल ईयर वालों को ज़्यादा टेंशन रहती है अपनी जॉब के लिए। एज लिमिट है इक्कीस से चालीस साल, twenty one year is the minimum है, तो फोर्टी ईयर is the maximum. एक एक दो हज़ार इक्कीस तक आपकी एज कितनी होनी चाहिए, चालीस साल तक। एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक की जो एज लिमिट है कितनी, चालीस साल। Upper age limit for OBC, SC, ST, EWS, physically handicapped and women.
तो इसमें मेल फीमेल सभी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर मेल के लिए तो 40 साल एज लिमिट हो गई, बट यहाँ पर जो OBC, SC, ST, WS, physically handicapped women है उनके लिए 45 ईयर्स है जो मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आपको सैलरी क्या मिलेगी। तो आपके लिए जब आप ट्रेनिंग में रहेंगे, CHO का जो एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद आपकी जो ट्रेनिंग होगी तो उसमें आपके लिए पंद्रह हज़ार स्टाइफंड मिलेगा। जो भी BSc nursing, post basic BSc nursing वाले अप्लाई करते हैं तो उनके लिए intern as a intern CHO में कितना मिलेगा, पंद्रह हज़ार पर मंथ प्लस साढ़े सात हज़ार रुपये आपको परफॉर्मेंस बेस्ड इंटेंसिव मिलेगा। और जैसे ही जब आप पास आउट हो जाते हैं, आपके एग्ज़ाम हो जाते हैं, तो उसके बाद क्या किया जाएगा, आपके लिए और सैलरी आपकी बढ़ा दी जाएगी। बट स्टार्टिंग में आपको एज ए स्टाइफंड पंद्रह हज़ार प्लस साढ़े सात हज़ार पे किया जाएगा। यदि इनकेस आप बीएससी नर्सिंग और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग में फाइनल ईयर में फेल हो जाते हैं तो ऐसे कैंडिडेट को CHO के जो इंटर्न में as a CHO intern रहेंगे उनके लिए टर्मिनेट कर दिया जाएगा फाइनल ईयर में यदि आप फेल होते हैं तो। और यहाँ पर BSc nursing, post basic BSc nursing वाले पास होते हैं जो, उनके लिए क्या किया जाएगा, जो कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर ही रहेंगे तो उनको पच्चीस हज़ार रुपये per month salary plus fifteen thousand per month है जो परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव मिलेगा। That means forty thousand per month जो भी रिसेंट में जो CHO है उनको पे की जा रही है, सेम सैलरी दी जाएगी। जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं वो लोग फॉर्म को ज़रूर फिलअप करें। तो यहाँ पर थर्ड पॉइंट और आप लोग देख लीजिए कि जो बॉन्ड रहने वाला है उसमें आपके लिए पाँच सौ रुपये के स्टाम्प पेपर पर दो लाख का बॉन्ड साइन करना होगा जब आप ज्वाइनिंग करने जाएं उसके पहले। किस नाम से, मिनिमम तीन साल का बॉन्ड है यहाँ पर, तो ये बहुत ही अच्छी बात है आप लोगों के लिए भी तीन साल तक के लिए रखा जाएगा। तो इन्होंने ये कहा है कि एक साल तक जो बीएससी फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, यदि वो स्टार्टिंग में ही होंगे, वो लोग अप्लाई करते हैं तो उनका पूरा ईयर मिल जाएगा। और आप लोग यदि final year in case fail हो जाते हैं, जो भी स्टूडेंट हैं वो अप्लाई करते हैं अभी, तो इवन उनका रिजल्ट आएगा जब तक तो एक साल तो वैसे ही हो, छः महीने तो वैसे ही निकल जाते हैं, तो आप लोग इवन छः महीने तो जॉब कर पाएंगे। तो यहाँ पर तीन साल का आपके लिए बॉन्ड भरना होगा पाँच सौ रुपये के स्टाम्प पेपर पर दो लाख का, कि यदि आप जॉब छोड़ते हैं या कुछ भी करते हैं तो आपको दो लाख गवर्नमेंट के लिए पे करने पड़ेंगे। बट कोई भी है जो जॉब नहीं छोड़ना चाहता, तीन साल के लिए आपकी कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर पोस्टिंग की जाएगी, जैसा कि अभी एट प्रेजेंट हो रहा है। जो भी लोग इंटरेस्टेड हों वो लोग फॉर्म को ज़रूर फिलअप करें। और साथ ही साथ यहाँ पर आपके पास क्या होना चाहिए, एमपी का जो फाइनल ईयर वाले, जो फाइनल ईयर के बाद वाले passed out student form fill up करें तो उनके लिए क्या करना है, आपके पास एमपी का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और आपका जो सिलेक्शन होगा वो purely online written test base पर होगा, जो आपके सीबीटी बेस्ड एग्ज़ाम होते हैं उसी पर होगा। साथ ही साथ एनएचएम के थ्रू जो भी गाइडलाइंस आएंगी वो आपको टाइम टू टाइम बता दी जाएंगी। और इन्होंने साफ कहा है कि एज में आपके लिए किसी भी तरीके का बाद में वो नहीं होगा। साफ कहा है कि एक एक दो हज़ार इक्कीस तक की ही एज लिमिट आपकी मानी जाएगी। तो अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि आप लोगों को फॉर्म फिलअप कहाँ जाके करना है। तो आप लोग ये देखिए यहाँ पर S A M S dot com dot in, ये official website मैंने ओपन की है जैसे आपको अभी बताया था। तो यहाँ पे जाके आपको ये देखिए टॉप पे ही दिख रहा है requirements of three thousand eight hundred community health officer under N H M। जो अभी हमने पूरा नोटिफिकेशन पढ़ा, तो हम यहाँ पर ये देखते हैं कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करना है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए हमने इस लिंक को क्लिक किया। तो जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं वो यहाँ क्लिक कर सकते हैं, जो न्यूली रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे क्लिक करके अपना पूरा रजिस्ट्रेशन, ईमेल आईडी, पता, सभी चीज़ें भर के आप लोग को अपना फॉर्म फिलअप करना होगा। साथ ही साथ जिनका पहले से रजिस्ट्रेशन है इस वेबसाइट पे ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ अपना पूरा डिटेल में भरना होगा। लास्ट डेट रखी है यहाँ पर आठ अक्टूबर दो हज़ार बीस रात के बारह बजे के पहले आपको अपने फॉर्म भेजने हैं। इन्होंने यहाँ पर इंस्ट्रक्शन और गाइडलाइंस भी दिए हुए हैं, तो आपको पूरे गाइडलाइंस इंस्ट्रक्शन फॉलो करके है जो फॉर्म फिलअप करना होगा। तो जो भी लोग इसके लिए फॉर्म फिलअप करें एक बार इनके इंस्ट्रक्शन ज़रूर पढ़ लेना कि आपको सिग्नेचर डॉक्यूमेंट्स किस तरीके से अपलोड करना है। ये ऑफिशियल मैंने आपके लिए वेबसाइट का पेज बताया है ओपन करके। तो यहाँ पर आप पूरे इंस्ट्रक्शन फॉलो करके स्टेप फर्स्ट में इन्होंने कहा न्यू रजिस्ट्रेशन है तो आपको अपना फॉर्म फिलअप करना होगा। ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल के आगे की प्रोसेस करनी होगी। फिर उन्होंने स्टेप सेकंड में कहा है कि आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म, जो आप यदि न्यूली रजिस्टर्ड हैं इस साइट पर कैंडिडेट, तो आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म सबमिट करके आपकी जो वैलिड आपको एक आईडी और पासवर्ड मिलेगा, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर रहेगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट प्रोसेस को फॉलो करना होगा। तो थर्ड स्टेप में है profile image, signature image, tenth का सर्टिफिकेट और जो भी यहाँ पर प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट आपके लिए बताए गए हैं, caste certificate, permanent residential certificate, तो ये सभी चीज़ें आपको फिलअप करके आपको क्या करना है, सभी डॉक्यूमेंट्स का एक फॉर्मेट है जो सेव करके भी रख लेना है अपने पास।
और साथ ही साथ सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन होने के बाद, एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होने के बाद आपको डायरेक्ट सभी चीज़ें डिटेल में भर के भेजनी होंगी। यहाँ पर पूरे स्टेप बाय स्टेप आप लोग पढ़ के किस तरीके से आपको, मैं फॉर्म फिलअप नहीं कर रही हूँ इसलिए मैं आपको पूरा फॉर्म तो भर के नहीं बता पाऊँगी, तो आप लोग इस वेबसाइट पे जाके अपना फॉर्म ज़रूर फिलअप कीजिए। इसकी जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी ताकि आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो अपने फॉर्म फिलअप होने में, क्योंकि 18 सितंबर से फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो गए हैं और अक्टूबर 8 अक्टूबर लास्ट डेट है। जो भी लोग इंटरेस्टेड हो, बहुत ही खुशी की बात है कि भाई एमपी में CHO की पोस्ट आ गई। So thank you for watching us. कोई भी डाउट्स हो, कमेंट हो तो आप लोग प्लीज़ मेरे व्हाट्सएप नंबर पर या फिर यहीं कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स लिख के आप अपने डाउट से जो क्लियर करवा सकते हैं। So thank you for watching us. Bye bye.